नवनिर्वाचित उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी से मिलने का सिलसिला लगातार जारी है। आगंतुक लगातार आकर माननीय उपराष्ट्रपति जी को बधाई दे रहे हैं। ऐसे में इस समय हमारे साथ मौजूद हैं बंगाल बीजेपी के प्रभारी और लोकसभा सांसद सुकांतो मजूमदार साहब, जिन्होंने अभी उपराष्ट्रपति साहब को बधाई दी है। सर, अभी आप उपराष्ट्रपति जी से मिलके आए, आपने उनको बधाई दी। सर, कितना बड़ा अचीवमेंट देश के लिए?
देखिए, बंगाल के लिए, देश के लिए भी बड़ा अचीवमेंट है। उनके जैसा एक लॉयर को ऐसे संवैधानिक पदों पे पाना देश के लिए और जो सांसद होंगे उनके लिए भी बहुत कुछ सीखने का इससे एक मौका मिलता है। बहुत बड़ा मुझे लगता है हमारे देश के लिए। और एक किसान, आम किसान परिवार से वो पैदल चल के इतने दूर तक पढ़ने के लिए जाते थे और यहाँ से उन्हों वो यहाँ तक पहुँचे। और सबसे बड़ी बात बंगाल के लिए बहुत आनंद की बात है क्योंकि बंगाल में उन्होंने लगभग तीन साल उन्होंने वहाँ पे बिताया और बंगाल में वो लोगों के गवर्नर, हाँ, कॉमन पीपल गवर्नर ऐसे करके उनका परिचय हुआ। क्योंकि जब भी जब भी बंगाल में कोई भी संविधान के जो कॉन्स्टिट्यूशन है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन के खिलाफ कोई भी आ, कोई घटना घटी, कुछ ऐसा कुछ सरकार ने कोशिश किया, तो as a custodian of constitution उनका जो रोल था वो सराहनीय रहा। और हमेशा बंगाल के लोग, जो पीड़ित लोग हैं, जो अपोजिशन के लोग हैं स्पेशली, जिनके ऊपर हमला हुआ, उनको उनका डेमोक्रेटिक जो राइट है उस राइट को बचाने के लिए जगदीप धनखड़ जी का जो अवदान रहा, जो उनका योगदान रहा, वो बंगाल कभी नहीं भूलेगा।
दादा सुकांतो दा, आपने बहुत करीब से बंगाल में आदरणीय जगदीप साहब को देखा है एज ए गवर्नर। कौन से ऐसे बड़ी उपलब्धि, उनकी बोल्ड डिसीजन मेकिंग, क्या ऐसी खासियत देखी जो आज राष्ट्र जब उनको उपराष्ट्रपति के तौर पे पाएगा तो उनकी उपलब्धिता देश याद करेगा?
देखिए, जब भी सरकार आ, कोई भी पार्टी का भी सरकार, कोई भी पार्टी का सरकार हो, सरकार को जब जनमत मिलता है तो उनको लगता है कि हम अबव the law है। तो इन सब चीज़ों को याद दिलाने के लिए कि नहीं, आप कोई भी, मैं सांसद हूँ, आप मुख्यमंत्री हो सकते हैं, लेकिन आप लॉ के अबव नहीं है, भारत के संविधान के ऊपर नहीं है। आपको संविधान मानना होगा और उसी हिसाब से चलाना पड़ेगा। आप सेवक है, कुछ दिन के लिए आएंगे हैं तो बाकी समय कोई दूसरा आ जाएगा। तो ये याद दिलाने के लिए ही राज्यपाल है। राज्यपाल का काम यही है कि आपको संविधान के दायरे में रखना, आईना दिखाना। तो मुझे लगता है जगदीप धनखड़ जी ने पश्चिम बंगाल में ऐसे बहुत सारे काम किए। जैसे कुछ दिन पहले ही आपको याद होगा कि पश्चिम बंगाल सरकार ने ये डिसीजन ले लिया था कि मुख्यमंत्री जी ये करेंगे कि सारे मुख्यमंत्री, सारे विश्वविद्यालयों के चांसलर मुख्यमंत्री जी होंगे।
तो ये भारत के जितने कस्टम्स है उसके खिलाफ है। तो जगदीप धनखड़ जी ने इसको होने नहीं दिया। ऐसे बहुत सारे चीज़ उन्होंने हावड़ा और बाली ये दोनों का, दोनों म्यूनिसिपैलिटी इलेक्शन एक बार एक कर दिया गया दोनों म्यूनिसिपैलिटी को। उसके बाद दोनों कॉरपोरेशन दो बना के एक कॉरपोरेशन किया कर दिया गया। तीन साल बाद कुछ दिनों बाद सरकार डिसीजन लेता है कि इसको अलग करना है। तो you are using the tax payer money. आप टैक्स पेयर के मनी को खर्चा करके बार बार एक को एक कर रहे हैं, फिर उसको अलग कर ले, ये ये डिसीजन आप क्यों ले रहे हैं? तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं जहाँ पे जगदीप धनखड़ जी ने संविधान को रक्षा करने के लिए जो जो उचित कदम उठाने चाहिए थे, ऐसे उचित कदम उन्होंने उठाए और सरकार को निरस्त किया कि आप संविधान के दायरे में ही रहे, इसके बाहर आप जा नहीं सकते।
Thank you sir. तो ये थे सुकांतो मजूमदार साहब, जिनका साफ तौर पर कहना है कि जिस तरह से राज्यपाल के तौर पर जगदीप धनखड़ साहब ने बोल्ड डिसीजन लिए, आने वाले समय में जब वो देश के उपराष्ट्रपति बन गए हैं तो बहुत बड़े डिसीजन राष्ट्र के लिए वो लेते आएंगे। अमरेंद्र गुप्ता, Sansad TV.